सो MP MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। PNST वालों के लिए यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा नियम और शर्तें रहने वाली है, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। ये सभी विद्यार्थियों को फॉलो करनी होगी, तभी जाके आपको यहाँ पर योग्य माना जाएगा। अगर इनमें से किसी भी टर्म एंड कंडीशंस यानी कि नियम और शर्तों को अगर आपने स्वीकार नहीं किया तो आपको यहाँ पर अयोग्य माना जाएगा। तो देख लेते हैं PNST की कौन कौन सी यहाँ पर शर्तें रहने वाली है जो आपको फॉलो कर लेनी है, ठीक है। और हाँ, काफ़ी सारे विद्यार्थी कमेंट कर रहे थे सर हमारा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, तो उनके कमेंटों का रिप्लाई भी इसी वीडियो में हम कर देंगे। और जो अगले PNST exam की तैयारी करना चाहते हैं वो MKS academy app download कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो चलिए पहले नियम और शर्तों को देख लेते हैं। सबसे पहला नियम और शर्त, आपका जो बीएस नर्सिंग कोर्स होगा ये चार साल का होगा। अगर जिस विद्यार्थी का PNST में सिलेक्शन हो गया तो चार साल की ट्रेनिंग उनको करनी होगी यहाँ पर। क्लियर। नंबर टू, परीक्षण अवधि में छात्रावास यानी कि हॉस्टल में निवास करना व छात्रावास के नियमों का पालन करना कंपलसरी है, अनिवार्य है, ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है। नंबर थ्री, परीक्षण अवधि में गर्भधारण प्रेगनेंसी, ठीक है, करना परीक्षण अयोग्य माना जाएगा। अगर कोई भी विद्यार्थी, कोई भी गर्ल्स प्रेगनेंसी अचीवमेंट कर लेती है तो अयोग्य यहाँ पर मानी जाएगी, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी इनकी शर्तें हैं। अगला, परीक्षण केंद्र में जो अवकाश स्वीकृत होंगे वही प्रदान किए जाएंगे। मेडिकल की स्थिति में अधिकतम दस दिन का अवकाश आपको मिलेगा। देखो इसमें छुट्टियां बहुत कम आती है क्योंकि आपका मेडिकल डिपार्टमेंट है तो यहाँ पर छुट्टियों का कोई वो नहीं है, बहुत ही कम आपको छुट्टियां यहाँ पर मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर आपको पता है कि काफ़ी इमरजेंसी केस होते हैं और पेशेंट का ट्रीटमेंट आपको करना होता है, इस वजह से। नंबर फाइव, परीक्षार्थियों को ड्यूटी के समय संचालक के यहाँ पर देखो आपकी जो ड्यूटी लगेगी जहाँ पर आपको सिखाया जाएगा उस टाइम पे गणवेश पहनना अनिवार्य होगा। जो भी इनकी ड्रेस रहेगी वो आपको बता दिया जाएगा कि ड्रेस कौन-कौन से आपको पहनना है, ठीक है। और हाँ, आइडेंटिटी कार्ड तो अवश्य लगाना है। अगला, क्योंकि वो आपकी पहचान होती है, उससे आपको भी थोड़ा कॉन्फिडेंस फील होता है और पेशेंट को भी थोड़ा कॉन्फिडेंस फील होता है कि हाँ मेडिकल डिपार्टमेंट का सदस्य है। क्लियर। अगर आप ऐसे चले जाओगे तो आपका भी कॉन्फिडेंस लूज हो जाएगा और पेशेंट का भी, तो इसीलिए यहाँ पर जरूरी है ड्रेस पहनना। प्रत्येक सप्ताह में एक दिन के लिए अभिभावक से मिल सकते हैं, वो व्यवस्था करवाई जाएगी। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर त्योहारों पे, जैसे मान लो दिवाली आ गई, रक्षाबंधन आ गई, तो बड़े त्योहारों पे ऐसी दिक्कत नहीं, बड़े त्योहारों पर आपको अभिभावक के पास जाने की अनुमति दी जाएगी, ये तो गवर्नमेंट भी समझती है।
ठीक है ना, कि बड़े जो त्यौहार होते हैं ना उन पे तो जाने आपको दिया जाएगा। दीपावली हो गई, होली हो गई, रक्षाबंधन हो गया, है ना। चलिए, छात्राओं को परीक्षण अवधि में उनके माता पिता अभिभावक द्वारा भर्ती के समय लिखित में अधिकृत किए गए व्यक्तियों से मिलने की अनुमति, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहले लिखवा लेना किस किस से मिलना है आपको, है ना। ये सातवें नंबर का थोड़ा फोकस करो आप कि छात्राओं को परीक्षण अवधि में उनके माता पिता अभिभावक द्वारा भर्ती के समय लिखित में अधिकृत किए गए व्यक्तियों से ही मिलने की अनुमति दी जाएगी। तो आपका जो भी भाई है, जो भी आपकी बहन है, माता पिता अभिभावक या फिर जो भी आपके खास चाचा है, उनका नाम पहले लिखवा देना आप। क्लियर। छात्राओं को अगली, छात्राओं को ड्यूटी के समय होते हुए रिश्तेदारों से मिलने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो देखो, ड्यूटी के टाइम पे तो ड्यूटी करना है आपको, किसी से मिलने नहीं दिया जाएगा, ठीक है। अगला, ड्यूटी में अवकाश के समय छात्राओं को चिकित्सालय में घूमने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो ड्यूटी के टाइम पे तो बस ड्यूटी करना है आपको, घूमने बिल्कुल भी नहीं दिया जाएगा। नंबर टेन, शर्त है इनकी छात्रावास यानी कि हॉस्टल में रहने वाली छात्राओं को मेस में ही भोजन करना होगा, बाहर का खाना नहीं खाने दिया जाएगा। हॉस्टल में जो मेस है वहीं का आपको खाना होगा। अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ग्यारहवा, जो विद्यार्थी बाहर रूम लेके रह रहे हैं ना, वो तो कहीं का भी खा सकते हैं, बट जो छात्रावास में रहने वाले हैं उनको तो छात्रावास का ही खाना पड़ेगा। छात्राओं को आवंटित पास के दिन बाहर जाने पर यहाँ पर संध्या काल रोल के समय छात्रावास में रहना अनिवार्य होगा। देखो रात में तो आपको कहीं पर भी नहीं जाने दिया जाएगा संध्या काल के बाद। जो भी काम है, जो भी आपका पढ़ाई से रिलेटेड जो भी लाना हो दिन में आप ले आना, ठीक है। और भी यहाँ पर छात्राओं को बाहर आने जाने पर अपना नाम पता अवश्य बताना होगा। जैसे मान लो हॉस्टल है आपका, हॉस्टल से आप बाहर जा रहे हो तो यहाँ पर एक गार्ड रहेगा, उसको आपको बताना है कि हम वहाँ पर जा रहे हैं, इतनी देर में वापस आ जाएंगे। जब आप वापस आ जाएंगे तो भी बताना होगा। यानी कि आपका बोलते ना कि आपका निकलने का समय और आने का समय दोनों नोट किया जाएगा। क्लियर। अगला, परीक्षण के दौरान और परीक्षण यानी कि ट्रेनिंग के दौरान हस्तांतरण का कोई प्रावधान नहीं होगा। हस्तांतरण तो होगा नहीं, जहां पर आपको ट्रेनिंग सेंटर मिलेगा वहीं पर आपको ट्रेनिंग करनी होगी। ऐसा नहीं कि आ, कोई विद्यार्थी है कि सर मैडम हमारे गांव में हमारे शहर में भी हॉस्पिटल है वहाँ पर ट्रेनिंग कर ले हम, ऐसा नहीं होगा। जहाँ पर कॉलेज आपको मिला वहीं पर आपको करना है। अगला है, शर्तों का कड़ाई से पालन ना करने पर प्राचार्य प्रिंसिपल की शिकायत के आधार पर छात्रा के विरुद्ध यहाँ पर कार्रवाई की जाएगी अगर कोई इनको पालन नहीं करता है तो, क्योंकि ये तो PNST की शर्त है जो आपको पालन करनी होगी और ये मैंने आपको बता दी यहाँ पर।
अगली और सुन लो यहाँ पर, उपयुक्त नियम के अलावा प्रभारी परीक्षण केंद्र द्वारा यहाँ पर दृष्टि से बनाए नए नियमों का पालन छात्राओं के लिए अनिवार्य आपको करना है। अब आती है दो लाख की बात। जी हाँ बिल्कुल, बीएससी नर्सिंग परीक्षण छात्राओं का दो लाख के बॉन्ड के साथ सॉल्वेंसी बनना होगा। अब यहाँ पर काफ़ी सारे विद्यार्थी समझ नहीं पाते कि सर ये क्या होता है दो लाख का बॉन्ड। देखो विद्यार्थियों, PNST का एग्जाम आपने दिया, काउंसलिंग आपने करवाई, कॉलेज आपको मिल गया गवर्नमेंट, क्लियर। फर्स्ट ईयर में आपका एडमिशन हो गया। अब आप फर्स्ट ईयर में पढ़ाई करते करते एक महीना हो गया, दो महीना हो गया, तीन महीना हो गया, चार महीना हो गया। अब आप बोलते हो कि चलो इसको छोड़ देते, कुछ और करते हैं, या फिर मन नहीं लग रहा, यहाँ पर इन्वायरमेंट है सूट नहीं हो रहा, दिक्कत हो रही है, एलर्जी हो रही है। ऐसी कंडीशन में काफ़ी सारे विद्यार्थी छोड़ने का प्रयत्न करते हैं कोर्स को। तो अगर आप छोड़ कर जाते हो बीच में ही, समझ रहे हो ना, छोड़ कर जाते हो बीच में ही इस कोर्स को, तो पहले दो लाख का बॉन्ड भरो फिर जाओ, ये इसका मतलब, क्लियर। तो ये यहाँ पर ध्यान रखना है। और ये यहाँ पर देख लो, संचालय स्वास्थ्य सेवाएं मध्य प्रदेश द्वारा जनहित में जारी। तो ये नियम और ये शर्तें हैं। अब काफ़ी सारे विद्यार्थी पूछते हैं सर अब हमारा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, तो चलो कमेंट यहाँ पर देख लेते हैं। अब चलिए मेरे प्रिय विद्यार्थियों के कमेंट में देख लेता हूँ, क्योंकि हमारे चैनल पे तो हर एक विद्यार्थी के कमेंट देखे जाएंगे, हर एक विद्यार्थी के कमेंट का यहाँ पर सम्मान किया जाता है। मुस्कान का कहना है कि सर मेरे 56 है ई डब्ल्यू एस से। देखो फर्स्ट काउंसलिंग में तो नहीं होगा मुस्कान, सेकंड थर्ड तक चांस है, ठीक है, फर्स्ट में तो नहीं हो पाएगा। स्ट्रीम का है कि सर रिजल्ट कब आएगा, मिड नवंबर में आएगा आपका। खुशबू सर मेरे 48 है, तो खुशबू 48 पे तो नहीं होगा, मैं यही कहूँगा अगेन तैयारी करो। हमने तैयारी शुरू करवा दी है ऑनलाइन कोचिंग के माध्यम से, MKS academy app download कर लेना, लिंक नीचे दे रखा है। कृष्णा सर काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी? काउंसलिंग आपकी मिड नवंबर से स्टार्ट होगी, रिजल्ट आने के कुछ दिनों बाद स्टार्ट हो जाएगी कृष्णा, ठीक है। कृति सर PNST में, अ, चौवन है और पीवीएफटी में, अ, 42 है एससी में, बताइए कोई चांस है? तो देखो यहाँ पर PNST में तो मुश्किल है, पीवीटी में थोड़ा चांस है, क्योंकि PNST में कंपटीशन थोड़ा हाई है, ठीक है कृति। तो चॉइस आपकी है, काउंसलिंग करवाना ना करवाना, ठीक है। कौशल्या सर मेरे तियालीस से नहीं हो पाएगा Kaushalya, MKS academy app download कर लो, अगेन तैयारी करो। पूजा सर मेरे बारहवीं में सप्लीमेंट्री आई थी तो एडमिशन, देखो कोई दिक्कत नहीं, सप्लीमेंट्री आई है तो कम से कम पचास परसेंटेज होना जरूरी है बारहवीं में, तभी आप फॉर्म भर सकते हो पूजा, ठीक है। उर्मिला सर मेरे इक्यावन है तो अगेन तैयारी करो MKS अकेडमी ऐप से, लिंक नीचे दे रखा है डिस्क्रिप्शन में। माही रावत फर्स्ट व्यू, क्या बात है, बहुत बहुत धन्यवाद माही को।
शारदा, सर मेरे फिफ्टी थ्री है एस टी में हो जाएगा क्या? अगेन मैं यही कहूँगा तैयारी कर सकते हो, अगेन आपका तैयारी करने पर सिलेक्शन हो जाएगा सौ परसेंट, क्योंकि अभी आप तिरपन नंबर लेकर आ गए तो अगली बार तो पक्का है कि अस्सी के प्लस ही जाओगे आप। तो MKS अकेडमी पे हमने तैयारी शुरू करवा दी है, डाउनलोड कर लेना। वी एस ओ ने कहा है कि काउंसलिंग ऑटोनोमस कॉलेज की होगी या फिर गवर्नमेंट की? पहले तो आपकी ऑटोनोमस की होगी, उसके बाद फिर डी एच एस की। नॉन से आर्मी, सर मैंने आपके नंबर चेक नहीं किए, अपने नंबर चेक नहीं किए तो करो चेक। दिनेश सर फिटनेस प्रमाण पत्र मीन्स मेडिकल सर्टिफिकेट, हाँ ये होता है दिनेश जी, ठीक है। और ये आपको गवर्नमेंट, आपका जो आसपास जो भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, आपके तहसील का हो, जिले का हो, कोई भी हो, वहाँ पर डॉक्टर बैठता होगा तो उनसे आप बनवा सकते हो। निकिता सर डीएमई में काउंसलिंग और डीएचएस में काउंसलिंग करवा सकते हैं, पहले तो आपको डीएमई में करवानी होगी, फिर आपको डीएचएस में, ठीक है। दिनेश सर अभी मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं, जब आपका सिलेक्शन हो जाए तभी आपको बनवाना है मेडिकल सर्टिफिकेट। अगला है सर मैंने अट्ठावन है, तो कैटेगरी कौन सी है यहाँ पर, कैटेगरी बताओ, एस सी है तो चांस है एस सी में तो सी लाख आए कि मैंने देखो रिप्लाई भी दे रखा है बहुत सारों का, यहाँ पर देख लो आप, जो विद्यार्थी कमेंट कर रहे थे ना बार बार, तो उनका तो मेरे को दिख ही जाता है। अब काफ़ी सारे ये भी कमेंट करते हैं सर ऑनलाइन तैयारी कैसे करें, तो चलो प्रोसेस में आपको दिखा देता हूँ। सो, विद्यार्थियों सबसे पहले तो आपको गूगल प्ले स्टोर पे आ जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है MKS अकेडमी। ये ऐप आपको डाउनलोड करना ही होगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। दस हज़ार विद्यार्थी जुड़ चुके हैं, ठीक है ना। तो आप यहाँ पर डाउनलोड कर लेना और लॉगिन हो जाना। उसके बाद आपको लाइव कोर्स यहाँ पर बाय करना होगा, क्लियर। अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है, कोई प्रॉब्लम आती है, तो आप हमारे ऑनलाइन कोचिंग सेंटर का जो व्हाट्सएप नंबर है, हेल्पलाइन नंबर eight three zero two one zero double five five eight, इन पर व्हाट्सएप कर सकते हो। हम आपकी हेल्प करेंगे कोर्स को खरीदवाने में, ऑनलाइन कोचिंग से जोड़ने में। ये व्हाट्सएप नंबर आप नोट कर सकते हो और ऐप को डाउनलोड कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। धन्यवाद।